सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल गुरूजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए जहां पे ये अल्मोस्ट हरें की इंडिस्ट्री में होता है और इसकी विजए से मतलब कंपनीज का फायदा हमारा नुकसान तो आगे जानते हैं कि आखिर क्या है यही प्लाइंट ऑपसलेसेंस नमश्कार दोस्तों मेरा नाम है गौरव आप देख रहे हैं टेकनिकल पूस्ट यहां में आप मतलब अभी अगर हम बात करते हैं स्पेसिफिकली टेक दुनिया की तो यार अभी अगर आपने वाइल फोन ले लिया अगर मुस्ट सही चलता रहा और मतलब सब कुछ उसमें सही रहा जार साल हो गए पात साल हो गए और अगर आपने एक नया फोन नहीं लिया दुबारा से तो क्या दोस्टों उन कंपनी का नुकसान नहीं है बिल्कुल नुकसान है तो वो ये चाहेंगी कि भाई जो कस्टमर्स है ना वो मतलब बारी बारी बस हमारे प्रोड़क्स को लेते रहे लेते रहे और यहां पर सिर्फ टेक की बात नहीं है फिर मतलब एक section है जिसके उपर काफी ज्यादा सोथ समझ के planning करके action निया जाता है कि मतलब हम ऐसा क्या करें कि वो जो customer है वो बारी-बारी जितना जल्द से मतलब हो सके बस back-to-back हमारे ही products को लेता रहे तो यहां पर अलग-अलग regions में काम किया जाता है जहां पर अगर अगर अब से बात करता हूँ सबसे पहले design की तो जान भूच के जिहां जान भूच के products को कमजोर बनाया जाता है दोस्तों ऐसे में जो कुछ critical parts होते हैं उसकी जगह पे cheap materials का इस्तिमाल करता है कि मतलब over time वो धिरे-धिरे degrade हो धिरे-धिरे खराब हो ताकि वो product condom हो कि वही है customer जो है वो नहा कुछ upgrade तो करे वरना अगर आज कुछ ऐसा बना के दे दिया जो मतलब खराब कभी होई नहीं रहा है तो यहां पर उस तो company का loss है और ऐसे में एक बहुत ही common example है किलोने किलोने कितने भी अच्छे हो थोड़ा बहुत कुछ right left हो और वही है वो बस तूट गया ऐसा कि repairing पॉसिबल है नहीं और ऐसे में कुछ नया तो लेना ही पड़ेगा और यहां पर उस तो in fact न सिर्फ यह जो parts है जिनको जान पूछ के कमसर बनाया जाता है कई बार तो पूरे product को ही ऐसा बनायते हैं कि मतलब repair possible नहीं है अगर खराब हुआ तो नहीं ही लेना पड़ेगा फिर्जाब दोस्तों यहां पर बहुत ही common trend है अगर हम बात करते हैं earphones की अब यह यह जार आप कितने भी महंगे ले लें कुछ अगर problem होई तो आपको नहीं पड़ेगा म जाफर कई बार तो companies जो है वो खुद जान बूज के restrict करती हैं ऐसी चीजों को कि मतलब कोई और उसकी repair करना सके या फिर अगर कुछ एक छोटी चीज़ खराब हुई तो भाईया change आपको बहुत ज्यादा बड़ा item करना पड़ेगा जिसकी cost ज्यादा है और ऐसे में बात मे तो जो mobile phones मिलते हैं वो ऐसा निया कि पिछले साल वाले से मतलब पता नहीं कितना ही आगे निकल गए है होता तो यह जो पिछले साल वाले है वो अभी ठीक हालत में होता है और ऐसे में competition जो है वो दे सकता है नहे वाले को लेकिन अब क्योंकि थोड़ा बहुत अप्रेड हु जो है वो ज्यादा ना उसकी तरफ वड़ पाएं खरीदने को तो ऐसे में software अप्डेट्स वगरी कि मतलब बहुत अच्छा है तो अब तो मुझे नया वाला ही फिरिटना पड़ेगा या फिर इतने इतने ऐसे चेंजिस करके उनको इस तरीके से मार्केट किया जाए कि मतलब लगे कि नहीं भाई हम तो अभी जो है वो पता नहीं कौन सी दुनिया में है पहले सिंपल स्क्रीन सी जितने नॉच आई तो सब लो जो है वो हम को चाहिए नॉच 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 से निकलके जब भी आते हैं बृजल लेस तो सब को चाहिए बिसल लेस अब नॉच चब झालने ए सी खास फर्थ है नहीं इन फाक्ट दूस्तों यहां पर कई बार तो बहुत बार ऐसा होता है कि software updates वो अरी को मदद से ही कि मतलब अब जो नहीं वाली apps हैं वो उसमें काम नहीं करेंगी या जो नहीं accessories हैं वो उसमें काम नहीं करेंगी इन फाक्ट दूस्तों यहां पर यह tech industry में मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा है और especially smartphones की दुनिया में because आप जानते हैं कि यार हर 2 महीने में, 4 महीने में, 6 महीने में back to back चाहा कोई भी company वो यार mobile phones launch कर दे रहाती है और उनको चाहिए नई customers अब ऐसे में जो market है वो तो खेर इतना अधा expand करनी रहा है लेकिन फिर भी उनको चाहिए कि मतलब जिसने हमाला 6 मिने पहले भी phone लिया अब जो नए वाला phone आए वो इनसान वही है जल्दी से कर ले upgrade आप upgrade क्यों करेगा क्योंकि आप उसको forcefully upgrade करने पे मजबूर कर देंगे अगर हो सकता है वो पुराने वाले phone में को problem हो या पुराने वाले phone के अंदर कुछ ऐसे issues हो जो रखते हैं कि हाँ नए वाला उसको solve कर सकता है तो लोग फट से jump करके खरीद लेंगे नए वाले product को और यहाँ दोस्तों यह चीज आज की नहीं यह चीज बहुत बहुत पहले से है फिर in fact अगर हम बात करें गाड़ी हो की तो उसमें भी ऐसे सीन है कि 2018 model आपने आज देले कोई गाड़ी बहुत ही अच्छी सी अब 2020 model आगया है वेज़े उसके लाइट को चेंज कर दी है हलका सा बाकी गाड़ी सेम तो सेम लेकिन आपको लगता है कि नहीं या रभी मेरा रोड़ी पुरानी हो गई है तो बहुत अप्ग्रेड करता हूं नहीं गाड़ी में और यहाँ दोस्तों मॉबाइल फोन के तो मतलब क्या कहने कई बार तो अच्छे भले चलते हैं फिर तो अपको अपको मज़ा आता ही है और कुछ वो आपको एक्स्टा धक्कायक मार देती है कि हाँ भी तुमारे वाला फोन जो है वो किसी काम का नहीं है अब तो नहा लेना ही पड़ेगा अब तो और यह आपको लगते शूड़ के रहे के अरुड़ के रहे कि बताएं यह इंतर पंगा अब तो नहे ही पड़ेगा पड़ेगा रिपेरिंग की कॉस्त तो बहुत जाता है तो यहाँ पर यही दूस्तों कुछ इश्यूज है हमारे चारो तरफ जो अगर आप ध्यान से देखे तो आप नोटिस करेंगे हर एक प्रॉड़क्ट में हर एक इंडस्ट्री में और यह है प्लान अपसलिसेंस वैसे में आप यह जरूर किया है आपकी राए नीचे कॉमेंट में दोस्तों बस तौब भी इतना ही दिखने के लिए आपको उस्तों बहुत मुझे उमीद है कि आपको वड़े कुसंदाय होगा अगर आपका कोड़ से दोस्तों जहाब हो तो आप नीचे मुन करना मत भूलिएगा अगर